नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है टॉप जीके एमसीक्यू सीरीज, और इस सीरीज की आज हम 135वीं क्लास यहां पर कवर करेंगे। आज के वीडियो में भी आपको जीके के प्रीवियस ईयर के एमसीक्यूज यहां पर देखने को मिलेंगे और ये सभी के सभी एमसीक्यूज हम पूरी डिटेल के साथ कवर करेंगे, जिससे आपके कई सारे जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के माध्यम से क्लियर हो जाएंगे। अगर आपने इस सीरीज की प्रीवियस क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, राज्य लोक सेवा आयोग की स्वतंत्रता के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही कथन का चयन करें। यानी राज्य लोक सेवा आयोग से जुड़े हुए आपको दो स्टेटमेंट दिए हैं, इनमें से कौन सा सही है चलिए देखते हैं। पहला स्टेटमेंट है, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या सदस्य को राज्यपाल के द्वारा पद से हटाया जा सकता है। देखिए, जो राज्य लोक सेवा आयोग होता है इसके अध्यक्ष को, सदस्यों को नियुक्त करने का अधिकार किसको है? इनको नियुक्त करता है राज्य का राज्यपाल, लेकिन इनको हटाने का अधिकार राज्यपाल को नहीं है। इस वाले पॉइंट को लेकर बहुत बार सवाल आता है, क्योंकि नियुक्त करने का अधिकार तो राज्यपाल को है, इनकी नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है, लेकिन इनको पद से हटाने का जो अधिकार है वो भारत के राष्ट्रपति को है, चाहे वो संघ लोक सेवा आयोग हो चाहे वो राज्य लोक सेवा आयोग हो। ठीक है, तो पहला वाला पॉइंट आपका गलत है। दूसरा, किसी राज्य लोक सेवा आयोग का सदस्य उस कार्यालय में पुनर्नियुक्ति के लिए पात्र नहीं होता है। मान लीजिए किसी को राज्य लोक सेवा आयोग में सदस्य बनाया गया, जब उसका कार्यकाल खत्म हो जाएगा क्या वो दोबारा से नियुक्त हो सकता है? इस चीज को भी ध्यान रखना, ये वाला बिंदु आपका सही है। एक व्यक्ति एक ही कार्यकाल के लिए राज्य लोक सेवा आयोग में नियुक्त हो सकता है, दोबारा उस कार्यालय में वो नियुक्त नहीं हो सकता। तो ऑप्शन सेकंड वाला जो आपका स्टेटमेंट है वो सही है। जो आर्टिकल 316 का तीसरा पार्ट है वो ये कहता है कि कोई व्यक्ति अगर राज्य लोक सेवा आयोग के लिए चयनित होता है, चाहे राज्य का हो चाहे संघ का हो, अपना कार्यकाल पूरा करने के बाद वो दोबारा पुनर्नियुक्ति का पात्र नहीं होता। ठीक है, इस आर्टिकल में कहा गया है। तो केवल आपका दूसरा वाला स्टेटमेंट सही है, पहला वाला आपका गलत है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के एक साथ होने वाले चुनावों के लिए निम्न में से किसमें संशोधन करना होगा? लगातार यह टॉपिक चर्चा में रहता है, एक देश एक चुनाव का टॉपिक। ठीक है, तो इसके लिए किसमें संशोधन करना होगा? भारत में जो चुनाव प्रोसेस है, चुनाव की जो पूरी प्रक्रिया होती है, उसे दो स्थानों पर बताया गया है। एक हमारे संविधान में जहां पर इलेक्शन कमीशन का उल्लेख है आर्टिकल 324 से 329 तक, और दूसरा जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 में।
तो चुनाव प्रोसेस इन दोनों जगहों पर बताई गई है। अगर उसको बदलना है, एक देश एक चुनाव करना है, इन दोनों में संशोधन करना होगा। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किसका वास्तविक नाम रामचंद्र पांडुरंग था? रामचंद्र पांडुरंग ये किसका वास्तविक नाम था? ये नाम था तात्या टोपे का। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। तात्या टोपे कौन थे? देखिए, इन्होंने कानपुर में क्रांति का नेतृत्व किया था। कानपुर में क्रांति का जो सैन्य नेतृत्व था वो किसने किया था? तात्या टोपे ने। कानपुर में नेता कौन थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के? वो नाना साहब थे। इन्हीं के सेनापति का नाम था तात्या टोपे। तो नाम के नेता कौन थे, यानी जो अधिकारी थे, राजा थे उस समय, वो नाना साहब हो गए। और सैन्य नेतृत्व कौन कर रहे थे? वो तात्या टोपे कर रहे थे। जो नाना साहब थे इनका वास्तविक नाम क्या था? इनका वास्तविक नाम था धोधू पंत। ये वाला क्वेश्चन भी बहुत बार आया है। एक क्वेश्चन और आपसे पूछा जाता है कि जो तात्या टोपे थे यह किसकी मदद से पकड़े गए थे? इनके एक मित्र थे, उन्होंने इनको धोखा दिया था, इनके साथ गद्दारी करी थी। इनके मित्र का नाम था मानसिंह। मानसिंह की वजह से इन्हीं के कहने पर इनको पकड़ा गया था। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, संविधान के अनुच्छेद पिचासी के अनुसार एक वर्ष में संसद की न्यूनतम कितनी बार बैठक आवश्यक है? तो संविधान का आर्टिकल 85 ये कहता है कि संसद की जो दो सत्र होंगे उनमें किसी भी हालात में छह महीने से ज्यादा का अंतर नहीं होना चाहिए। अगर मैक्सिमम अंतर छह महीने का हो सकता है तो साल में कितनी बैठक होनी अनिवार्य है? साल में दो बार सत्र आने अनिवार्य है, यानी दो बैठक अनिवार्य है। सही आंसर हो जाएगा साल में दो बार। अधिकतम अंतर कितना हो सकता है दो बैठकों के बीच में, दो सत्रों के बीच में? छह महीने का। ठीक है, नेक्स्ट है, आपदा प्रबंधन अधिनियम संसद के द्वारा किस वर्ष पारित किया गया था? तो देखिए, आपदा प्रबंधन अधिनियम यहां पर दिया है, इसे संसद ने 2005 में पारित किया था। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। भारत के संविधान का पहला प्रारूप किसने तैयार किया था? देखिए, हमारे संविधान का जो पहला प्रारूप था उसे तैयार किया था बी एन राव ने। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। बी एन राव हमारे संविधान के संवैधानिक सलाहकार थे। जो संविधान सभा बनाई गई थी 1946 में, उसमें संवैधानिक सलाहकार कौन थे? ये क्वेश्चन बहुत बार आया है। तो संविधान सभा में संवैधानिक सलाहकार बी एन राव थे। इनके द्वारा ही सबसे पहले संविधान का जो प्रारूप था, जिसे मसौदा कहते हैं, उसे इन्होंने तैयार किया। और इसी प्रारूप के ऊपर चर्चा करने के लिए अगर कोई बदलाव की गुंजाइश है तो बदलाव करने के लिए एक कमेटी बनाई गई जिसे कहा गया प्रारूप समिति। वो बनी थी बी आर अंबेडकर के नेतृत्व में। इसको आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, वह सुल्तान जिसने स्वयं को खलीफा घोषित किया था कौन था?
तो खुद को खलीफा घोषित करने वाला सुल्तान कौन था दिल्ली का? सबसे पहला ये था कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी। खिलजी वंश का शासक था। 1316 से लेकर 1320 तक ये दिल्ली पर शासन करता है और इसी ने अपने को ही खलीफा घोषित कर दिया था। नेक्स्ट है, किस अंग्रेज कप्तान ने सूरत के पास स्वाली के युद्ध में पुर्तगालियों को हराया था? तो कौन से अंग्रेज ने हराया था स्वाली का युद्ध? देखिए, स्वाली का युद्ध हुआ था सूरत के निकट 1612 में यह लड़ाई हुई थी, अंग्रेजों और पुर्तगालियों के बीच में होती है। इस युद्ध में अंग्रेजों का जो कप्तान था वो थॉमस बेस्ट था। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। काफी महत्वपूर्ण युद्ध इसको माना जाता है। देखिए, अंग्रेज जब भारत में आए तो उस समय शासक कौन था? मुगल शासक जहांगीर था। अंग्रेज जहांगीर के पास गए, हमको सूरत में कारखाना स्थापित करना है, अनुमति लेने के लिए गए। जहांगीर उस समय पुर्तगालियों से ज्यादा प्रभावित था, तो पुर्तगाली बिल्कुल नहीं चाहते थे कि अंग्रेज यहां पर स्थापित हों। पुर्तगालियों के कहने पर जहांगीर ने अंग्रेजों को मदद देने से मना कर दिया, अनुमति यहां पर नहीं दी। तो अंग्रेजों ने उसके बाद 1612 में पुर्तगालियों को पराजित कर दिया स्वाली के युद्ध में, और इसी युद्ध के बाद जहांगीर इनको अनुमति दे देता है और जो पहला परमानेंट कारखाना इनका का सूरत में बनता है अंग्रेजों का, वो 1613 में बनता है इसी युद्ध के बाद, ठीक है, क्योंकि इसमें पुर्तगाली हार गए थे। नेक्स्ट है, मेगस्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में निम्नलिखित में से किसका वर्णन किया था? मेगस्थनीज कौन है? बहुत बार पेपर में आया है, बहुत बार हमने देखा है। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहता था, सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था, ठीक है, मेगास्थनीज। इसने एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है इंडिका, और इस इंडिका किताब में इसने उस समय का जो भारतीय समाज है, खासकर जो मौर्य साम्राज्य है, उसके बारे में इसने जानकारियां दी हैं। अपनी पुस्तक में इन तीन में से इसने क्या-क्या बताया है उसको देखते हैं। सबसे पहला बिंदु दिया है भगवान कृष्ण की पूजा, ये वाला आपका सही है। इसने अपनी पुस्तक में बताया है कि उस समय के जो लोग थे वो भगवान श्री कृष्ण की पूजा करते थे, ठीक है, तो पहला वाला बिंदु आपका सही है। दूसरा, जाति व्यवस्था की व्यापकता, ये भी आपका सही है। मेगास्थनीज ने अपनी इस पुस्तक में जाति व्यवस्था के बारे में भी बताया है और कहा है उस समय समाज में सात जातियां थी, जबकि उसी समय जो दूसरे विद्वान थे चाणक्य, उन्होंने कितनी जातियों का उल्लेख किया? उन्होंने चार जातियों का उल्लेख किया, जबकि मेगास्थनीज ने अपनी पुस्तक में कितनी जातियों का उल्लेख किया? सात जातियों का, ठीक है। तीसरा है दास प्रथा का प्रचलन, ये वाला आपका गलत हो जाएगा। मेगास्थनीज के अनुसार भारत में दास प्रथा प्रचलित नहीं थी, तो ऑप्शन यहां पर तीसरा वाला गलत है, सिर्फ पहला और दूसरा सही है, यानी ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, किस विदेशी यात्री ने तेलुगु भाषा को पूर्व का इतावली कहा था? तो पूर्व की इटालियन भाषा तेलुगु को कहा जाता है, और ये किसने कहा था? ये कहा था निकोलो डी कॉन्टी ने। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा।
निकोलो डी कॉन्टी की बात करें तो 1420 से लेकर 1421 के बीच में ये भारत आया था। विजयनगर साम्राज्य का जो शासक था देवराय प्रथम, उसके दरबार में गया था। ये इटली से ही आया था और इसने तेलुगु भाषा को इटालियन ऑफ the east के रूप में संदर्भित किया था। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसको लेकर एक क्वेश्चन और याद कर लीजिए, ये तो आता ही है, कब आया, किसके काल में आया, तो देवराय प्रथम था उस समय विजयनगर के राजा। एक और क्वेश्चन इसको लेकर आता है कि भारत, सुमात्रा यानी इंडोनेशिया और चाइना के बीच में मसालों का व्यापार होता था, इस बात की पुष्टि किसने करी है? वो इसी ने करी है। ठीक है, नेक्स्ट है, प्राचीन भारतीय इतिहास के किस काल में मिट्टी के बर्तनों का पता लगाया गया था? तो मिट्टी के बर्तनों का इस्तेमाल सबसे पहले किस काल में हुआ था? यह हुआ था नवपाषाण काल में। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। मिट्टी के बर्तनों का जो सबसे पहला प्रमाण मिला है वो हमें मिला है मेहरगढ़ से। मेहरगढ़ आपके वर्तमान में पाकिस्तान के बलूचिस्तान में पड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट है, चंदावर की लड़ाई मोहम्मद गौरी और किस वंश के राजा जयचंद के बीच में हुई थी? तो देखिए, चंदावर की लड़ाई आप सभी जानते हैं ग्यारह सौ चौरानवे में होती है। मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच में यह लड़ाई हुई थी। इस युद्ध में जयचंद पराजित हो जाते हैं, मोहम्मद गौरी यहां पर जीत जाता है। जो जयचंद थे ये किस वंश के शासक थे, ये क्वेश्चन आता है। ये थे आपके गहड़वाल वंश के शासक। इस युद्ध से तीन साल पहले ग्यारह सौ इक्यानवे में पहला तराइन का युद्ध होता है, जिसमें चौहान वंश के जो राजा थे पृथ्वीराज चौहान, वो लड़ते हैं गौरी के साथ। दो लड़ाइयां होती हैं तराइन की, ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बयानवे में। पहला युद्ध पृथ्वीराज चौहान जीतते हैं, दूसरा पृथ्वीराज चौहान हार जाते हैं। इसके बाद ग्यारह सौ चौरानवे में एक और युद्ध होता है जिसे चंदावर का युद्ध कहते हैं। यह गौरी और जयचंद के बीच में हुआ था, जो कि गहड़वाल वंश के राजा थे। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से किसमें सरकार के विरुद्ध निंदा का तत्व हो सकता है? सरकार के विरुद्ध निंदा यानी कि किस प्रस्ताव में, यहां पर चार प्रस्ताव दिए गए या चार कंडीशन दी गई हैं, किसमें ऐसा भाव आ रहा है जिसमें सरकार की हार यहां पर आपको दिख रही है? देखते हैं एक एक करके इनको। पहला, स्थगन प्रस्ताव पारित करना। अगर स्थगन प्रस्ताव पारित हो जाता है तो जो सामान्य कामकाज है वो रोक दिया जाता है और जो दूसरा महत्वपूर्ण विषय है जिसके लिए स्थगित प्रस्ताव आया उसको डिस्कस किया जाता है। तो इसमें सरकार की एक तरीके से हार है, क्योंकि विपक्ष स्थगन प्रस्ताव लेकर आता और उसको पारित करवाने में कामयाब हो गया। तो एक इसमें निंदा का तत्व है, यानी सरकार के लिए ये एक हार वाली बात है। ठीक है, दूसरा, राष्ट्रपति के धन्यवाद प्रस्ताव का पारित ना होना, यह भी आपका सही है, इसमें भी निंदा का भाव है। यानी अगर राष्ट्रपति, आप जानते हैं जब संसद का सत्र शुरू होता है, साल का पहला सत्र, और जब नई संसद चुनकर आती है उसका पहला सत्र, तो राष्ट्रपति अपना अभिभाषण देते हैं, उसके बाद उस अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव लाया जाता है, उस पर चर्चा होती है। अगर वो पारित ना हुआ तो एक तरीके से सरकार की हार मानी जाती है, तो ये भी सही है आपका। निंदा प्रस्ताव का पारित होना, ये भी आपका सही है।
निंदा प्रस्ताव या तो पूरी सरकार के खिलाफ लाया जाता है या किसी एक मंत्री के खिलाफ लाया जाता है। अगर वो किसी मंत्री के खिलाफ भी पारित हो गया तो भी सरकार की हार मानी जाती है, ठीक है। चौथा है विशेषाधिकार प्रस्ताव पारित करना। विशेषाधिकार प्रस्ताव सरकार से संबंधित नहीं होता है। अगर किसी सदस्य के विशेष अधिकारों का हनन हुआ है और जिस सदस्य ने किया है उसके खिलाफ वो ला सकता है, चाहे वो सरकार का हो चाहे वो बाहर का व्यक्ति हो, यानी गैर सरकारी व्यक्ति हो। तो चौथा वाला गलत है, बाकी पहला, दूसरा, तीसरा, इन तीनों में निंदा का तत्व है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। ऐसे क्वेश्चन भी बन जाते हैं पॉलिटी को लेकर के कि आपको छोटे-छोटे जो टेक्निकल पॉइंट्स होते हैं उनको लेकर सवाल बना दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विदेशी यात्रियों को उनके भारत आने के कालक्रम अनुसार व्यवस्थित करें। तो चलिए इनको लगाते हैं कौन कब भारत आया था। अगर हम इनके वर्षों की बात करें, सबसे पहले विलियम हॉकिंस की बात करते हैं। विलियम हॉकिंस 1608 में आता है, जिसे हम कैप्टन हॉकिंस भी कहते हैं, जहांगीर के दरबार में ये गया था। रॉल्फ फिंच की बात करते हैं। रॉल्फ फिंच आपके 1580 के दशक में भारत आता है और ये अकबर के दरबार में गया था, ठीक है। थॉमस रो की बात करें, थॉमस रो आपके 1615 में भारत आया जहांगीर के दरबार में। और निकोलस डाउनटन की बात करें, यह आया था 1614-15 के काल में, ये भी जहांगीर के दरबार में। तो सबसे पहले रॉल्फ फिंच आया, यानी कि दो आंसर होगा। उसके बाद विलियम हॉकिंस आया, यानी एक होगा। फिर आपका 1614 के करीब निकोलस आया, यानी चार, और फिर आपका तीन, दो एक चार तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन सी जलधारा उत्तरी अटलांटिक महासागर में प्रवाहित नहीं होती है? तो देखिए ये जो सारी जलधाराएं हैं सभी की सभी अटलांटिक महासागर की हैं, लेकिन इनको भी दो वर्गों में बांट दिया जाता है, एक उत्तरी और एक दक्षिणी अटलांटिक महासागर। इनमें से जो गल्फ स्ट्रीम आपकी हो गई, जो आपका नॉर्वेजियन हो गया, जो आपका फ्लोरिडा हो गई, ये सब किसकी है? उत्तरी अटलांटिक महासागर की। जबकि बेंगुएला किसकी है? साउथ अटलांटिक महासागर की। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। उत्तरी अटलांटिक में कौन प्रमुख है? चार जलधाराएं हैं, उनको याद कर लीजिए। एक है फ्लोरिडा, इसके अलावा एक है आपकी गल्फ स्ट्रीम, अटलांटिक महासागर की तो है लेकिन डिटेल में आएगा कौन सा वाला, तो उत्तरी। इसके अलावा एक आपने पढ़ी होगी लेब्राडोर, वो भी उत्तरी अटलांटिक महासागर की है। और एक आपने पढ़ी होगी कनारी जलधारा, ये भी उत्तरी अटलांटिक महासागर की है। दक्षिणी अटलांटिक महासागर की बात करें तो सबसे प्रमुख उनमें बेंगुएला है, ये साउथ अटलांटिक महासागर की है। इसके अलावा एक आपने पढ़ी होगी फॉकलैंड, फॉकलैंड भी किसकी है? ये आपके दक्षिणी अटलांटिक महासागर की है। और एक है ब्राजीलियन धारा, यानी जो ब्राजील धारा हम जिसको कहते हैं वो भी इसी की है, ठीक है।
नेक्स्ट है, भारत का निर्वाचन आयोग किस वर्ष बहुसदस्यीय संस्था बनी थी? कई बार हमने इसको कवर किया है। भारत का निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को होती है, इसीलिए हर साल 25 जनवरी को मतदाता दिवस मनाया जाता है। ठीक है, 1950 से लेकर के 1989 तक इसमें केवल एक ही सदस्य होता था, यानी या एक सदस्य आयोग था। ठीक है, 1989 में इसमें दो सदस्यों को और जोड़ दिया गया, यानी एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होंगे और दो यहां पर आयुक्त होंगे। यानी पहली बार यह बहुसदस्यीय संस्था कब बना? 1989 में बना। हालांकि 1990 में इसे वापस एक सदस्य कर दिया गया था और उसके बाद 1993 में दोबारा से इसे परमानेंटली तीन सदस्य आयोग कर दिया गया। तो पहली बार 1989 में बना था। ठीक है, ऑप्शन ए सही उत्तर है। नेक्स्ट है, द डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक किस स्थान पर लिखी गई थी? तो देखिए, काफी फेमस किताब है, काफी प्रसिद्ध किताब है। भारत के जो पहले प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, उनकी पुस्तक है द डिस्कवरी ऑफ इंडिया। इस किताब को उन्होंने अहमदनगर फोर्ट जेल से लिखा था, यानी अहमदनगर के किले में जब वो बंद थे भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 1942 से लेकर 1945 तक जवाहरलाल नेहरू को महाराष्ट्र के अहमदनगर किले में कैद किया गया था और इसी किले में इसी दौरान 1944 में वो इस पुस्तक की रचना करते हैं। यह पुस्तक 1944 में लिखी गई और इसे पब्लिश कब किया गया? तो 1946 में ये छपी थी, प्रकाशित की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट है, चित्तौड़ पर कब्जा करने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने उसका नाम क्या रख दिया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ विजय कब प्राप्त करी थी? 1303 में प्राप्त करी थी। उस समय चित्तौड़ के राजा कौन थे? राणा रतन सिंह, और इन्हीं की पत्नी का नाम था पद्मावती। हालांकि पद्मावती जो थे वो जौहर कर लेते हैं, लेकिन चित्तौड़ अंततः अलाउद्दीन खिलजी जीत जाता है। 1303 में उसने चित्तौड़ पर कब्जा किया था। चित्तौड़ को जीतने के बाद वो अपने पुत्र जिसका नाम था खिज्र खान, उसको यहाँ का राजा बना देता है और इसका नाम खिजराबाद कर देता है। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, 1950 के भारतीय संविधान के भाग सी में कितने राज्य थे? ये क्वेश्चन उत्तराखंड में ही आपसे पूछा गया है। आप जानते हैं हमारे संविधान में पहले राज्यों को चार वर्गों में बांटा गया था, ए, बी, सी और डी वर्ग में राज्यों को बांटा गया था। ठीक है, बाद में सातवां संवैधानिक संशोधन होता है 1956 में और तब राज्यों को दो कैटेगरी में बांटा जाता है, एक नॉर्मल राज्य और हमारे केंद्र शासित प्रदेश। उससे पहले चार वर्ग थे। जो ए वाले राज्य थे इसमें टोटल कितने राज्य थे? इसमें थे 9 राज्य। बी वर्ग में भी 9 राज्य थे, सी वर्ग में 10 राज्य थे और डी वाले में केवल एक था जिसका नाम था अंडमान निकोबार। तो ये इनकी संख्या थी। उत्तराखंड में आपसे केवल संख्या पूछी गई है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, क्योंकि सी में पूछा है कितने होते हैं, 10, तो सी में 10 थे। ठीक है, जो हमने संविधान डिटेल सीरीज के अंतर्गत हमारा राज्य पुनर्गठन वाला वीडियो देखा था, उसमें हमने इन सारे तथ्यों को और ज्यादा डिटेल में देखा था कि कौन-कौन से राज्य किस टाइप के राज्य किस कैटेगरी में आए थे। ठीक है, नेक्स्ट है, न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति किससे संबंधित है? ये क्वेश्चन भी उत्तराखंड के एग्जाम में पूछा गया है। देखिए, न्यायिक पुनरावलोकन को आपने कई बार देखा होगा कि हमने यह जो प्रावधान है किस देश के संविधान से लिया है, तो न्यायिक पुनरावलोकन ये हमने अमेरिका से लिया है। ठीक है, इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन, इंडिया की जो संसदीय व्यवस्था है ज्यादातर समान है किसके? ब्रिटेन के। क्वेश्चन आता है अंतर क्या है? मेन अंतर यह है न्यायिक पुनरावलोकन हमने ये अमेरिका से लिया है क्योंकि ब्रिटेन में यह नहीं है। ठीक है, इसका मतलब क्या है? न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ होता है संविधान के विरुद्ध होने पर संसद के द्वारा कानून को असंवैधानिक घोषित करना, यानी संसद जो कानून बनाएगी उसकी रिव्यू करने का, उसकी समीक्षा करने का अधिकार है सुप्रीम कोर्ट को, और अगर वो गलत सुप्रीम कोर्ट को लगे तो उसे वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर सकती है, असंवैधानिक घोषित कर सकती है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसको भी आपने ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने जीके के 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को यहाँ पर कवर किया और इनको पूरी डिटेल के साथ कवर करने का प्रयास किया। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.